वेल तो गाइस कैसे हो आप सभी लोग?
अरे यार फ्रैंकलिन भैया हैप्पी संडे यार।
बे भाई साहब कल ये तो संडे का क्या प्लान है भाई साहब? संडे ऐसा दिन होता है जिस दिन भाई साहब बहुत ही ज्यादा मजे किए जाते हैं। अबे अपनी जिंदगी में कहाँ मजे Shinchan और चोप, तुमको पता ही है भाई रोज का वही अलग सीन भाई साहब जो हम करते रहते हैं वही करना है। कुछ भाई साहब इतना कुछ मस्त तो है नहीं संडे को भाई। मेरा तो मन भाई साहब आज पूरे घर को ठीक करने का है।
अरे यार घर को ठीक करने का मतलब क्या है आपका?
अबे यार गाइज यहाँ पर दिक्कत भाई साहब कुछ यहाँ पर हो चुकी है। मैं यार आपको दिखाता हूँ, रुको एक बार गाइज मुझे यहाँ से ऊपर जाने दो। एंड आप सभी लोग को गाइज मैं एक चीज़ दिखाता हूँ यार कि आप सभी लोग भी कहोगे कि भाई ये क्या चल रहा है घर में। गाइज यहाँ पर हर दूसरे दिन घर की कोई ना कोई कोई ना कोई चीज़ खराब हो रही है। एंड अब भाई साहब आप सब लोग ये देखो यार, ये देखो गाइज पानी लीक हो रहा है यार यहाँ से। एंड मेरे को बिल्कुल नहीं पता भाई साहब यहाँ से पानी क्यों लीक हो रहा है। मैंने हर कोशिश कर ली भाई साहब। यहाँ पर गाइज जो टैप है भाई साहब वहां से भी लीक नहीं हो रहा, तो पानी पता नहीं कहाँ से आ रहा है। एंड यहाँ पर गाइज यहाँ पर दिक्कत बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो भाई आज मुझे ये ठीक करवाना पड़ेगा, नहीं तो एक दिन भाई साहब ऐसा आएगा कि हमारा पूरा घर पानी में डूब जाएगा।
अरे कार्टून थोड़ी चल रहा है जो इतने पानी से पूरी धरती डूब जाएगी यार, क्या बातें करते हो यार, आप भी एक नंबर के पागल आदमी हो यार।
अब भाई साहब मेरे साथ बकवास मत कर। और हाँ गाइज आज का दिन बहुत ही ज्यादा मस्त है क्योंकि भाई आज के हफ्ते का मैं इंतजार कर रहा था, मतलब ये वाले संडे का, क्योंकि गाइज आज मेरी एक नई कार मैं लेने वाला हूं। मतलब भाई साहब मैंने ऑर्डर कर दी थी, आज गाइज उसकी डिलीवरी है। मतलब भाई आज तो मजा आने वाला है। भाई साहब तो इस बात में बंदूक क्यों निकाली? अबे कार हमारी जो है ना वो सुपर कार है, तो भाई साहब हमें बंदूकें लोड कर कर जानी पड़ेंगी कि रास्ते में कोई हमें वहां से निकाल कर हमारी गाड़ी ना चोरी कर ले।
अरे यार वो सब तो ठीक है यार, पर यार आपकी गाड़ी की डिलीवरी है तो गाड़ी का पैसा?
और भाई साहब गाड़ी कौन सी है? अबे गाड़ी को तुम दोनों को मैं दिखा दूंगा, तुम्हें देखकर ही पता लगेगा। गाइस गाड़ी बिल्कुल यहाँ पर मॉडिफाइड अपग्रेडेड कार है। मतलब भाई उसमें टॉप की ब्रेक्स, टॉप के टायर्स, टॉप का इंजन, सब कुछ टॉप का लगा हुआ है। मतलब best of the best. And guys गाड़ी भी आप सब लोग देखकर चौंक जाओगे। मुझे नहीं लगता कि आपने इतनी सुंदर कार कभी देखी होगी, जिसकी कि गाइस आज मैं डिलीवरी लेने वाला हूँ। भाई साहब तो इसका मतलब तूने उसके पैसे दे दिए हैं? अबे वही तो बात है यार। गाइस यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ सीन क्या है। उस गाड़ी का यहाँ पर मैंने अभी पैसा नहीं दिया है।
अरे पैसा नहीं दिया है तो ऑर्डर कैसे हो गई यार, क्या हमें बेकार में यार पागल बना रहे हो?
अबे यार बात कुछ ऐसी है गाइस कि यहाँ पर जो वो गाड़ी थी ना वो मैं ले रहा हूँ अपने भाई सिमियोन से। तो आपको पता ही है यार सिमियोन को भरोसा है मेरे पे कि मैं पैसे दे दूंगा, तो मैंने उसको बोल दिया था यार सिमियोन जल्दी से मुझे ऐसी एक कार यहाँ पर दे दे एंड मैं तेरे को भाई उसके पूरे पूरे पैसे दूंगा। तो गाइस यहाँ पर भाई बहुत मेहनत के बाद, मतलब दो हफ्तों के बाद यहाँ पर वो गाड़ी सिमियोन के पास आई है। एंड गाइस उसका सुबह सुबह मुझे यहाँ पर मैसेज भी आ गया था। तो गाइस सबसे पहले तो आज वो गाड़ी लेने चलेंगे।
भाई साहब चलो बे, मजा आएगा।
अबे तू नहीं जा रहा बे।
भाई साहब क्या बोला तूने, मैं नहीं जा रहा, क्यों बे? मेरे को भी गाड़ी देखनी है बे।
अबे पागल, मैं गाड़ी वहीं पे थोड़ी खड़ी करने वाला हूँ, मैं गाड़ी यहाँ पर लेकर आऊंगा भाई साहब, अपने घर पे लेकर आऊंगा।
अरे फिर भी यार तो चौप घर रहकर क्या करेगा यार, चौप को भी साथ में ले चलते हैं।
अबे नहीं नहीं यार, आज संडे का दिन है तो भाई साहब जो जो काम हमने सोचे थे वो सभी काम हो जाने चाहिए। तो चौप तू भाई साहब वो ठीक करवा जो कि वहां पर पानी लीक हो रहा है।
ओ भाई साहब अच्छा, तो यहाँ पर हम भाई साहब घर ठीक करें और तू भाई साहब वहाँ पर नई नई गाड़ियों की डिलीवरी ले। भाई साहब देख लिया कर लो, यही बात हो गई यारियाँ भाई साहब तूने तोड़ दिया, अब तूने यारी में दरार डाली है।
अबे यार इतना फिल्मी मत हो, गाड़ी लेकर आऊंगा यार, तेरे को दिख जाएगी यार थोड़ी देर के लिए। भाई साहब कुछ तो भाई हमारा मदद कर यार, यहाँ पर कब की भाई वो यहाँ पर लीक हो रही है तो उसको ठीक नहीं करवा सकता यार।
अरे चौप हाँ यार, मैं गाड़ी फ्रैंकलिन भैया के साथ लेकर तेरे पास आऊंगा, तू टेंशन मत ले यार, तेरे को भी देखने को मिलेगी।
ठीक है भाई साहब ठीक है, अब क्या ही कह सकते हैं। जाओ भाई साहब तुम दोनों जी लो अपनी जिंदगी, मैं अपनी जीता हूँ।
हाँ यार चोप, तो बस एक बार भाई साहब अपना ये सब कुछ ठीक करवा दे, मैं गाड़ी लेकर जल्दी से यहाँ पर shinchan के साथ पहुंचता हूँ।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया पैसे तो उठा लेते।
अबे पैसे का भी तेरे को बताता हूँ यार, पैसे का भी कुछ अलग सीन है।
अरे अलग सीन है क्या? क्या मतलब यार, इसका मतलब आप हमसे यार चोरी फिर से करवाने वाले हो? अरे मैं इसमें आपका साथ नहीं देने वाला इस बार।
अबे नहीं यार, ऐसा कुछ सीन नहीं है, तेरे से चोरी नहीं करवाने वाला। वो सीन कुछ ऐसा है कि भाई जो यहाँ पर तू बात कर रहा है पैसों की, वो भाई साहब मेरे पुराने घर में पड़े हैं shinchan, वो मैंने छिपा कर रखे हुए थे।
अरे छिपा कर रखे हुए थे, इसका क्या मतलब?
अबे मतलब मेरे को पता था कि किसी ना किसी टाइम मैं अपनी ड्रीम कार लूंगा। तो गाइस यहाँ पर मैंने क्या किया था, जो भाई साहब मैं पुराने घर में रहता था ना, आपको पता ही होगा फ्रैंकलिन का पुराना घर, वहां पर गाइस यहाँ पर एक मैंने बहुत ही सीक्रेट जगह में एक पैसों का बैग छिपाया हुआ था। अब मुझे भाई साहब सबसे पहले वो देखना है कि वो पैसों का बैग क्या अभी भी वहीं पे है। वैसे तो गाइस वहीं पे होगा। एंड गाइस यहाँ पर वो पैसों का बैग उठाने के बाद मैं जाने वाला हूँ सीधा अपनी सिमियोन से गाड़ी लेने। एंड गाड़ी लेने के बाद आप सभी लोगों को दिखाएंगे भाई गाड़ी कितनी ज्यादा मस्त है वो वाली। एंड भाई साहब उस गाड़ी को यहाँ पर चलाएंगे एंड मजे लेंगे भाई साहब। मतलब वीडियो बहुत ज्यादा मस्त होने वाली है गाइस आज की, आपको मजा आने वाला है। तो जल्दी से बैठ जाओ और आराम से वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा भाई साहब। जल्दी से अब चलते हैं भाई।
बे भाई साहब गाइस देख लो यार कितने ज़्यादा चालाक लोग रहते हैं मेरे साथ। मैं तो कह ही रहा हूँ गाइस, ज़िंदगी में कभी भी अगर आपको भाई साहब ज़रूरत पड़े ना किसी की, तो भाई साहब वो आपके कभी काम नहीं आएगा, क्योंकि भाई साहब ज़रूरत में सब भाग जाते हैं। अब भाई साहब इन्हीं देख लो, अपना काम था तो भाई साहब गायब हो गए। कभी भाई साहब मेरे जैसे भाई साहब इंटेलिजेंट कुत्ते की इनको ज़रूरत पड़ेगी तब पता लगेगा। भाई साहब अब ये मैं भाई साहब घर में बैठकर टैप्स को ठीक करवाऊँ है, यही काम में रह गया हूँ क्या? भाई साहब चॉप द डो कहा जाता है मेरे को भाई साहब, और मैं ये टैप्स ठीक करवा रहा हूँ भाई साहब। चलो कोई नहीं भाई साहब, गाइज पानी भाई साहब लीक हो रहा है तो भाई साहब कुछ तो यहाँ पर करना ही पड़ेगा। तो यार ऐसा करते हैं यार, जल्दी से जाकर भाई साहब सबसे पहले गाइस बुला लेते हैं एक प्लम्बर को।
जो कि ये काम करेगा। अब भाई साहब ज़िंदगी में कुछ और तो है नहीं करने के लिए, जो काम भाई साहब मिला है वही करना पड़ेगा। क्यों बे? और बताओ भाई साहब घर में सब बढ़िया है और तेरा क्या हाल है? ओए हो हो हो। भाई साहब कितना सुंदर लग रहा है बे फ्रंट कैमरे से, भाई साहब नजर ना लग जाए बे तेरे को। चल चल भाई साहब बहुत इज्जत कर दी अब मैंने तेरी, जल्दी से जा और वीडियो को लाइक कर। चल भाई साहब कर दे यार, तू भाई साहब मेरे को अपना यार नहीं मानता क्या? तू मेरा दोस्त है भाई साहब, ठीक है ना? तो जल्दी से जाओ और वीडियो को लाइक मारो और भाई साहब प्यार से भाई साहब जीना सीख, ठीक है बे? जॉब की बात है बाद में याद आया करेंगे तुम्हारे को। चलो भाई साहब बहुत बकवास कर दी। ओ तेरी की भाई साहब देखो कैसे भाई साहब पानी लीक हो रहा है। ये तो भाई साहब टैप से भी नहीं लीक हो रहा है, ये तो नीचे से आ रहा है बे, ये पक्का कोई और ही दिक्कत है यार। चलो भाई साहब गाइज ऐसा करते हैं जल्दी से लैपटॉप में खड़े होकर भाई साहब अपॉइंटमेंट बुक कर देते हैं। और हाँ भाई साहब अगर आप लोग सोच रहे हो ना तो हाँ बे मेरे को लैपटॉप चलाना आता है बे, और भाई साहब मैं कोडिंग भी कर लेता हूँ, पाइथन वाइथन तो ऐसे चलाता हूँ मैं। चलो भाई साहब बहुत हो गया, अपनी इज्जत भाई साहब ज़्यादा नहीं करते, तो जल्दी से भाई साहब अपॉइंटमेंट बुक कर देते हैं। भाई साहब मैं तो अपना काम बढ़िया तरीके से कर रहा हूँ, वो पता नहीं क्या कर रहे होंगे अभी।
अरे यार फ्रैंकलिन भी आप जो पुराने घर में रहते थे वो ज़्यादा बढ़िया था या ये वाला ज़्यादा बढ़िया है?
अबे यार Shinchan मैं तेरे को क्या बताऊं यार, जो मेरा पुराना घर था ना वहां पर पुराने दोस्त होते थे, मेरे साथ लामार होता था, मतलब हम बहुत ही मजे करा करते थे। बट हाँ मजे तो हम अब भी कर ही रहे हैं वैसे भाई साहब, जैसे अब तू मेरे पास है, चोप मेरे पास है, तो भाई ऐसे कोई दिक्कत की बात नहीं हो रही, मतलब बहुत ही ज़्यादा मस्त ज़िंदगी चल रही है। तो भाई साहब चलो यार गाइस हम अपने घर में पहुंच चुके हैं।
अरे यार ये घर में पहुंचते ही क्या आपका यार ये गाड़ी को ठोकना आपकी परंपरा है?
अबे नहीं नहीं परंपरा तो कुछ नहीं है भाई साहब। गाइस सबसे पहले गाड़ी को यहाँ पर खड़ी करना पड़ेगा।
अरे यार आप दिमाग से पैदल हो गए हो क्या यार? घर साथ वाला है और गाड़ी यहाँ पर पार्क कर रहे हो, वाह वाह।
अरे क्या भाई साहब वाह वाह कर रहा है, मैंने जानबूझकर गाड़ी यहाँ पर पार करी है।
अरे यार पर क्यों?
अबे क्योंकि मैं नहीं चाहता कि भाई साहब यहाँ पर घर वालों को पता लगे कि मैं आया हूँ।
अरे क्यों यार, इतने दिनों के बाद तो घर आए हो यार, जाकर मिल लो यार, क्या ही होता है।
और नहीं नहीं भाई साहब बिल्कुल भी नहीं, मेरा किसी को भी मिलने का मन नहीं है, मैं इसीलिए तो घर से भागा था यार। Shinchan तू मेरी बात समझा कर।
अरे इसका मतलब आप घर से गए नहीं थे, आपको भगाया गया था। अरे यार मेरे प्यारे फ्रैंकलिन भैया को भगा दिया गया।
अबे तू थोड़ी देर चुप रहना, क्योंकि भाई साहब घर में एक लेडी होने वाली है। तो भाई साहब गाइज यहाँ पर बहुत ही शांति से मुझे जाना पड़ेगा। वो देखो गाइज वहां पर वो बैठी हैं भाई साहब, इनसे बचकर रहना पड़ेगा, क्योंकि गाइज अगर इन्होंने मुझे देख लिया ना तो भाई साहब ऐसी तैसी हो जाएगी मेरी।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया पर यार आपका वो बैग कहाँ पर है यार, वो बैग उठाओ ना।
अबे हाँ हाँ मैं उठा रहा हूँ रुक। अबे यार गाइज रुको, मैं आपको अपनी पुरानी यादें ताज़ा कर कर दिखाता हूँ यार। ये देखो पहले गाइस मैं यहाँ पर रहा करता था, मतलब आप सब लोग भरोसा करोगे?
अरे यार फ्रैंकलिन भैया पहले आपका घर कितना छोटा हुआ करता था यार।
अबे और क्या यार, ये देखो गाइस यहाँ पर मेरी फोटो भी पड़ी है। एंड ये देखो भाई साहब मेरा भाई साहब यहाँ पर एक शू पड़ा है। एंड गाइस देखो मैं कितना पिज्जा खाता था, पिज्जा यहाँ पर पड़ा है। भाई साहब कभी कमरे को साफ ही नहीं, नहीं किया इन्होंने भाई साहब, जैसा गाइस कमरा था वैसे का वैसे ही अभी तक है। एंड गाइस यहाँ पर देखो बुक्स वुक्स भी पड़ी है। एंड गाइस सारे कपड़े वपड़े भी पुराने वाले मेरे यहीं पे पड़े हैं।
अरे यार हम ये थोड़ी करने आए थे, जो करने आए थे वो करो ना।
अबे हाँ हाँ मैं जो करने आया था मैं वही करूँगा भाई साहब। गाइस चलो।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया वो बैग है कहाँ पर यार?
अबे यार वो बैग गाइस यहाँ पर पीछे की तरफ है भाई साहब, ये पीछे की तरफ जाने का रास्ता भाई साहब आगे की तरफ से है यार, ये मैं घर के अंदर ही क्यों आ गया था। तो यार गाइस चलो जल्दी से आप सभी लोगों को मैं बैग दिखाता हूँ। अबे यार देखो गाइस अभी भी ये गैराज मेरे आते ही खुल जाता है।
अरे क्या पहले अपनी गाड़ी यहीं पे खड़ी करा करते थे?
और क्या भाई साहब छत पे थोड़ी खड़ी करूंगा यार, तू भी कैसी बातें करता है। ओ भाई साहब ये गाइस खड़ी है मेरी गाड़ी।
अरे यार ये क्या चीज है?
अबे shinchan यही तो है वो वाली गाड़ी जिसके अंदर पैसा होगा। चलो यार गाइस मैं इसको ओपन कर कर आपको दिखाता हूँ। ओके तो गाइस आप सभी लोग देख सकते हो ये रहा वो वाला बैग।
अरे यार आपने इतने खुले में बैग के अंदर यार ये रख दिया, आपको क्या पक्का पता था ये गाड़ी कोई नहीं खोलेगा?
अबे नहीं यार shinchan, मेरे यहाँ से निकलने के बाद यहाँ पर भाई साहब सबने यही कहा था कि तेरी कोई भी चीज को कोई हाथ तक नहीं लगाएगा, क्योंकि भाई साहब तू एक नंबर का बेकार आदमी है और तेरी चीज को हाथ लगाने के बाद हम भी बेकार हो जाएंगे।
अरे यार वाह यार आपकी कितनी ज्यादा इज्जत की जाती थी।
हाँ हाँ तू कह सकता है। तो भाई साहब चलो यार गाइस सबसे पहले बैग उठाते हैं। चलो गाइस यहाँ पर बैग उठा लिया है।
अरे यार वाह कितना ज्यादा आसान काम था यार, अब क्या करना है?
अब बस भाई साहब सीधा जाना है गाइस सिमियोन के पास। सिमियोन के पास जाने के बाद यहाँ पर गाड़ी लेनी है।
अरे आप रुक क्यों गए यार?
एक सेकंड गाइस, ये तो मुझे जाना पहचाना लग रहा है ओ तेरी की। ये तो भाई कोई गैंग का बंदा खड़ा है यहाँ पे। वही shinchan भाई साहब मैं साइड से निकल रहा हूँ, वहीं साइड से तू आ जाना।
अरे क्यों यार आप इसे डरते हो?
अबे नहीं यार मेरे को पता है भाई साहब ये अच्छा बंदा नहीं है बे, तू यहाँ से आ जा। रुक जा रुक जा रुक जा भाई, देख लिया मैंने तेरे को। अबे शिट यार, आ जा आजा इधर को आजा, बात कर मेरे से। हाँ बोल तेरे को क्या दिक्कत है? अबे फ्रैंकलिन तू इतने दिनों के बाद हमारे एरिया में आया और हमें बिना मिले ही जा रहा है। अबे भाई देख यार, मेरा अब तेरे से कोई मतलब नहीं है। हमारी जितने भी पुरानी लड़ाइयाँ थी वो सब हमने सॉर्ट आउट कर ली थी, राइट? हाँ हाँ कर ली थी, पर मुझे ये बता कि तूने ये बैग में क्या लिया है? बै-, बैग में मैं अपने घर आया था, थोड़ा सामान लेकर चला हूँ अपना। मुझसे झूठ मत बोल फ्रैंकलिन, तूने अंदर किसी से बात तक नहीं की। पैसा है ना इसके अंदर? नहीं पैसा बिल्कुल भी नहीं है इसके अंदर, ठीक है ना। और भाई साहब अगर हो भी तो तेरे को देने नहीं वाला। और रुक जा तेरी ऐसी तैसी, इधर पकड़ा बैग।
अबे भाई साहब भाग shinchan.
अरे यार ये मार क्यों रहा है?
अबे भाई वो गैंग का बंदा है ऑब्वियसली भाई अपने पैसे लेने चाहता है यार, जल्दी से भाग।
अरे यार आप क्यों भाग रहे हो यार, आपके पास भी तो गोलियां हैं यार। फ्रैंकलिन भैया क्या बात करते हो।
अबे भाई साहब तेरी बात में तो दम है यार।
अरे यार जाओ फिर उसको जल्दी से मारो।
अबे हाँ रुक, इनकी ऐसी तैसी मैं करता हूँ गाइस, रुको भाई साहब शॉर्ट गन से इसका खोपड़ा तोड़ दूंगा। अबे भाई साहब इसकी ऐसी तैसी।
फ्रैंकलिन दे दे मेरे को वो बैग।
अबे तेरा है क्या, मेरी सेविंग्स है उसमें भाई साहब, मैंने पैसा जोड़ा था, तेरा थोड़ी है।
देख ले अंजाम बहुत बुरा होगा, तेरे को भी पता है तू मेरे से नहीं जीत सकता लड़ाई में।
अबे ऐसे कैसे नहीं जीत सकता भाई साहब इसकी ऐसी तैसी। वैसे गाइस मैं आपको बता दूं यार ये गैंग वाले बंदों की हेल्थ बहुत ज्यादा होती है, ये ऐसे नहीं मरते। भाई साहब इसकी ऐसी तैसी, तेरा खोपड़ा तोड़ दूंगा।
भूल कर रहा है।
मैं कोई भूल नहीं कर रहा भाई साहब, तेरी ऐसी ये ले, ये भी ले, तेरे भाई साहब खोपड़ी ना तोड़ दी, मेरा नाम भी फ्रैंकलिन नहीं। अबे भाई।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया इतनी गोलियां तो कोई भी खा जाए मर जाएगा यार, ये क्यों नहीं मरा?
अब यार इनको मारना इतना आसान नहीं होता भाई साहब, ये कच्ची गोलियां नहीं खेलते भाई साहब, इनकी ऐसी तैसी।
अबे
अबे भाई साहब, भाई मैं कह रहा हूँ अभी भी हट जा भाई, तेरे मुंह पे तोप दूंगा।
हिम्मत है तो मार ले, पर पैसे तो मैं लेकर ही जाऊंगा।
अबे भाई साहब कितना ढीठ आदमी है अबे तू। ओ तेरी की भाई साहब गाइस देखो यार ये तो हाथी से भी ज्यादा ताकतवर है, ओ तेरी मर गया।
ऐसे नहीं।
अबे भाई साहब गाइस यार जल्दी से shinchan गाड़ी में बैठ यार।
अरे यार ये तो मरता ही नहीं है यार, क्या ही आदमी है यार, मैं तो इसका फैन हो गया।
अबे फिर जाकर उसे ऑटोग्राफ ले ले भाई साहब, फैन हो गया तो ऐसे बोल रहा है। अबे जल्दी बैठ जा यार, shinchan कहाँ है?
अरे यार आपके कहने से पहले मैं अंदर बैठ गया हूँ।
अबे तो सच में बैठ गया क्या? अबे हाँ यार गाइस ये तो बैठ चुका है भाई साहब, पता भी नहीं लगा।
फ्रैंकलिन नहीं भाग सकता।
अरे वो गैंग वाले बंदे, तेरे को मैं छोड़ूंगा नहीं। अबे भाई साहब दो गैंग्स की लड़ाई होगी गाइस, रुको इसकी ऐसी तैसी और इसकी तो मैं करता हूँ ऐसी भाई साहब तेरी तो।
अबे फ्रैंकलिन।
अबे फ्रैंकलिन क्या होता है भाई साहब, चल अंदर इसके अंदर भाई साहब गाइस रुको, इसको गैराज के अंदर ही भाई साहब मार करना बंद कर दूंगा। चल भाई साहब उठ के दिखा, ये तेरी ऐसी तैसी, ये ले। ओ भाई साहब तेरी तो गाइस देखो यार इसका हमने ऐसी तैसी कर दी है। ओ my God भाई।
अरे यार वैसे मानना पड़ेगा यार ये ताकतवर तो बहुत था।
अब यार मेरे को नहीं पता था भाई साहब ये छोटा सा पैसों का बैग लेकर आने में इतना ज्यादा टाइम लग जाएगा।
अरे यार वहां पर चौप ने कुछ करवाया भी होगा।
अबे हाँ मेरे को लगता है वो ठीक करवा रहा होगा।
अरे सर जी हमें देखकर बहुत खुशी हुई कि एक कुत्ता भी घर संभाल रहा है।
अबे एक कुत्ता घर संभाल रहा है वो बात तो छोड़ बे, फिर तुम कुत्ते को पागल क्यों बना रहे हो यार, ये खुदाई क्यों कर रहे हो?
अरे सर जी हम आपको पागल थोड़ी बना रहे हैं, वो बात कुछ ऐसी है कि यहाँ पर आपका जो एक पाइप है ना वो अंदर से बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुका है, जो कि बहुत ज़्यादा प्रेशर बना रहा है, जिसके कारण वो पानी आपका ओवरफ्लो हो रहा है जी।
पाइप प्रेशर बना रहा है, पानी ओवरफ्लो हो रहा है, भाई साहब पता नहीं क्या बोल रहे हैं। गाइस ये प्लम्बर की बातें भी प्लम्बर ही समझ सकते हैं।
अरे आप निश्चिंत हो जाइए जी, थोड़ी ही देर में हम आपका पाइप बदल देंगे, फिर आपका जो पानी लीक हो रहा है वो भी लीक होना बंद हो जाएगा।
बे भाई साहब सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये पानी का पाइप मेरे घर के पास क्यों बनाया बे?
अरे अब ये बात तो हम कह नहीं सकते जी, जिससे आपने घर बनवाया था उसको बुला लो।
भाई साहब मुझे क्या पता भाई ये घर किससे बनवाया था यार, तू जल्दी से कर जो भी करना है यार। अगर कलुआ भाई साहब आएगा वो मेरे को बोलेगा यार कि तू तेरे को तो भाई साहब टैप ठीक करवाने के लिए कहा था भाई, तूने पूरी खुदाई करवा दी।
अरे सर हम सीरियस हैं यार, नीचे एक पाइप है जिसको कि बदलना बहुत जरूरी है, एक बार वो पाइप बदला गया जी तो आपका काम हो जाएगा।
ठीक है भाई साहब मान लेता हूँ तेरा पाइप, अगर भाई साहब यहाँ से कोई पाइप ना निकला और तूने पाइप ना बदला तो भाई साहब तेरे शक्ल का रंग मैं बदल दूंगा।
अरे आप आराम से बैठकर टीवी वीवी देखिए, जूस पीजिए जी, हम अपना काम बहुत अच्छे से करते हैं।
ठीक है ठीक है भाई साहब बहुत अच्छे से करते हैं तो ऐसे बोल रहा है जैसे मैंने तेरे से कोट पैंट सिलवाना होता है भी। चलो यार गाइज आपने देखा यार हमारे घर का कोई पाइप भाई साहब खराब हो चुका है जो कि ज्यादा प्रेशर बना रहा है, जिसके कारण पानी लीक हो रहा है। अब भाई साहब वो पाइप बदला जाएगा और भाई साहब पता नहीं किस रीजन के कारण वो पाइप मेरे घर के पास है भाई। ये कलुए को भाई साहब सारे ज्वाइंट भाई साहब पाइप के मेरे घर के पास ही रखने थे, बिजली का भी मेरे घर के पास है भाई साहब, सब कुछ मेरे घर के पास है, कुछ भी दिक्कत आएगी चोप उठेगा, बाकी सब भाई साहब जिंदगी जिएंगे। वाह तेरे भाई साहब वाह, ऐसी जिंदगी भाई साहब हो तो भाई साहब जिंदगी में बोरियत कैसी, हर टाइम कुछ ना कुछ नया होता है।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया यार गाड़ी की तो ऐसी तैसी हो गई है यार, हमें नई गाड़ी मिल भी जाएगी क्या? ये गाड़ी देकर वो हमें बाहर तो नहीं निकाल देगा?
अबे पागल, हम पैसे देकर गाड़ी लेने आए हैं, ना कि भाई साहब गाड़ी देकर गाड़ी लेने आए हैं।
अरे यार आपकी बात में भी थोड़ा थोड़ा सा दम तो है यार, चलो यार जल्दी से चले फिर।
चल भाई साहब जल्दी से आ जा। गाइस यहाँ पर देखो shinchan के साथ हम आ चुके हैं सिमियोन की शॉप पे। अब बस भाई साहब वो हमें गाड़ी जल्दी से दे दे यार, क्योंकि भाई इतना ज्यादा भाई साहब लड़ाई कर कर आया ना, देखो ऐसे लग रहा है जैसे पता नहीं भाई अपने घर से बैग लेने गया था, क्या ऐसा ही भाई साहब युद्ध लड़कर आया हूँ मैं।
अरे कोई बात नहीं यार, हक के लिए लड़ना पड़ता है।
पर ये क्या फ्री की लड़ाई थी बे, ना मैंने गाइस उसको कुछ बोला था ना कुछ और, ऐसे ही मेरे से लड़ने लग गया। चलो यार गाइस अंदर चलते हैं।
अरे यार आज तो बहुत ही ज्यादा थक गया यार, मैं घर जाकर आराम से जूस पीऊंगा।
अरे आप फ्रैंकलिन आओ यार, इतना देर लगा दिया यार तूने तो। तू तो कह रहा था मुझे जल्दी से गाड़ी चाहिए जल्दी से, अब जब गाड़ी आ गई तो तूने इतना टाइम लगा दिया, क्या हुआ? गाड़ी का शौक नहीं है क्या? अबे तेरे को क्या बताऊं यार सिमियोन, shinchan तू ही बता कुछ।
अरे यार सिमियोन अंकल क्या बताएं यार, अरे आपके सर के ऊपर जैसे बाल नहीं है ना, वैसे यार फ्रैंकलिन भैया की किस्मत है, थोड़ी थोड़ी साइड से है यार, ऊपर से बिल्कुल टकली।
हाँ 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 बहुत है बहुत है भाई साहब, आगे मैं समझा देता हूँ। अबे यार सिमियोन ये मैं भाई साहब पैसे लेने चला गया था तो थोड़ा टाइम लग गया, थोड़ा मतलब थोड़े मतलब लड़ाई वड़ाई सी हो गई थी, तो तू छोड़ यार।
अबे भाई चोरी का पैसा तो नहीं यार।
अबे नहीं यार मेरा पैसा है यार, तू तू गाड़ी दे रहा है नहीं? और भाई साहब गाड़ी मुझे दिख नहीं रही, कहाँ है?
अबे गाड़ी तो पीछे खड़ी है, चल पैसा दे गाड़ी लेकर निकल फिर, मुझे भी खाना खाने जाना है यार, दोपहर का टाइम है।
हाँ भाई साहब ये ले, रुक तेरा ये बैग दे देता हूँ तेरे को।
चल ठीक है फ्रैंकलिन, ऑल द बेस्ट भाई, गाड़ी देख तेरे को देखकर मजा आ जाएगा। अबे हाँ भाई साहब आजा shinchan, तेरे को गाड़ी दिखाऊं।
अरे यार सिमियोन अंकल देखते हैं यार कैसी गाड़ी मंगवाई है।
अबे सबसे पहले तो मैं देखूं जैसी गाड़ी मैंने बोली थी वैसी आई भी है या फिर नहीं। भाई साहब बिल्कुल वैसी आई है यार।
अरे यार ये क्या चीज मंगा लिए हो?
बता भाई साहब shinchan ऐसी गाड़ी कभी जिंदगी में तूने लॉस सैंटोस में देखी है क्या? भाई साहब गाइस गाड़ी देखो, पीछे से गाड़ी के ब्लेड्स लगे हुए हैं। एंड गाइस गाड़ी में भाई साहब आप मतलब देखते रहोगे ना तो आपको पता लगेगा कि गाड़ी में क्या क्या ही लगा हुआ है। भाई साहब देखो यार गाइस कितनी ज्यादा तगड़ी गाड़ी है भाई।
अरे यार मेरे को बैठने दो। अरे यार अंदर से कितनी कंफर्टेबल है।
अबे इंटीरियर तो मैं दिखाता हूँ गाइस, देखो यार कितना बढ़िया इसका इंटीरियर है। एंड भाई ये गाड़ी यहाँ पर स्पेशल गाइस मैंने इसीलिए मंगवाई है बिकॉज आप देख सकते हो यार आगे से भाई इसके रोलर लगे हुए हैं। और भाई साहब आपको दिखाऊं तो भाई साहब ये गाड़ी भाई साहब लेजर्स मारती है या फिर बंदूकें मारती है, जो भी आप सब लोग इसको कह सकते हो भाई। मतलब गाइस जिसको भी आप मारना चाहो ना उसको गाइस आप इस गाड़ी के जरिए मार सकते हो यार। और साइड्स में इसके ब्लेड्स लगे हुए हैं, जो भी इसके आसपास आएगा मारा जाएगा भाई साहब। एंड गाइस आप सब लोग ये लेजर्स तो देख ही पा रहे होगे भाई साहब, ये देखना कितने बढ़िया तरीके से यहाँ पर चलती हैं। एंड गाइस भाई साहब गाड़ी तो आप सब लोगों ने देख ही ली बे, गाड़ी तो गाइस यहाँ पर कहर ही मचाती है भाई साहब, देखो कितनी ज्यादा तगड़ी है। अगर गाइस इसके साथ किसी को टक्कर मारूंगा ना तो उसका हाल भाई साहब कुछ ऐसा होगा। एंड भाई साहब रुको गाइस एक बार फिर से दिखाता हूँ, ये देखो भाई साहब गाइस ये भाई साहब किसी भी गाड़ी को उठाकर पटक कर भाई साहब फेंक सकती है। अब गाइस आपको दिखाता हूँ, ये देखो भाई साहब क्या इसका हाल हुआ। अगर गाइस यहाँ पर मैं स्पीड से जाऊंगा, जो कि गाइस इसकी बहुत ही ज्यादा है स्पीड, गाइस इसकी बहुत ज्यादा है। एंड गाइस अगर स्पीड से किसी को भी मारेंगे तो गाइस वो ऐसे उड़कर जाएगा ना कि उसका कुछ नहीं बचेगा। वैसे ट्रक के ऊपर शायद ये ना चले ज़्यादा अच्छी, बट गाइज यहाँ पर ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, जो कि आप सभी लोग अपनी आंखों से देख ही पा रहे हो यार। इतनी ज़्यादा पावरफुल गाड़ी आपको कहाँ पर मिलेगी यार। किसी भी चीज़ को गाइज उड़ा कर मारती है भाई, कोई भी इसके सामने नहीं टिक सकता भाई साहब। ये ट्रक व्रक तो टिक जाएंगे बट और कोई चीज़ नहीं टिक सकती। एंड गाइज ये ब्लेड्स तो आप सब लोग देख ही सकते हो। तो यार गाइज एंड ये वाला ब्लेड अगर किसी के ऊपर चला गया ना तो भाई साहब उसकी ऐसी तैसी हो जाएगी। तो यार गाइज ये बताओ यार आप सब लोग इस गाड़ी को टेन में से कितनी रेटिंग देना चाहोगे? वैसे तो गाइज मुझे पता है आपको बहुत अच्छी लगी होगी, तो जल्दी से घर लेकर चलते हैं, चौक को भी दिखानी है यार।
अरे यार गाड़ी तो कतई जहर है।
अबे बिल्कुल यार बहुत ही ज्यादा मस्त है।
अरे लो सर जी आपका पाइप हमने बदल दिया है। अबे भाई साहब शुक्र है अबे पाइप बदल दिया यार, अब मुझे जाकर देखने दे एक बार भाई साहब वो प्रेशर ठीक हुआ या फिर नहीं।
अरे ऑफ कोर्स यार वो तो ठीक हो गया होगा जी।
बे भाई साहब फिर भी यार मेरे को तेरे पे भरोसा नहीं है यार, तेरा क्या पता बे पैसे ले ले और काम करे ना हो तेरी की। भाई साहब सच में ठीक हो गया यार।
अरे हमने कहा था ना जी। वैसे आप हमें ये बात बताओ, आप ये कमरे के अंदर जाते कैसे हो?
भाई साहब कमरे के अंदर बे सीधा सीढ़ियां चढ़कर और कैसे?
अरे अरे नहीं नहीं जी मैं इसकी बात नहीं कर रहा, ये जो आपके घर वाला कमरा है।
भाई साहब घर वाला कमरा?
अरे हाँ हाँ, जो ये आपने अंडरग्राउंड बना रखा है।
भाई साहब अंडरग्राउंड कमरा भी क्या बात कर रहे हो?
अरे यार आपको कुछ नहीं पता क्या इसके बारे में?
भाई साहब बिल्कुल नहीं भाई, कहाँ पर कमरा, कौन सा कमरा, कैसा कमरा?
अरे सर नीचे तो यहाँ पर पूरा गैराज टाइप कमरा बना रखा है आपने यार, हम जब खुदाई कर रहे थे हमें मिला।
भाई साहब सच में भाई इसके नीचे?
हाँ हाँ।
भाई साहब कहाँ है भाई, दिखा फिर।
अरे हम आपको ऐसे थोड़ी लेकर जा सकते हैं, इसके लिए हमें इसके ऊपर दरवाजा लगाना पड़ेगा, ये सब करना पड़ेगा, तब जाकर आप इसके अंदर जा पाओगे। थोड़े एक्स्ट्रा पैसे लगेंगे, कर दें क्या?
भाई साहब कर दे यार, अगर कमरा है नीचे तो भाई साहब पैसे ले लेना, तू दरवाजा लगा जल्दी से।
अरे चलो सर जी फिर हम वो भी काम कर देते हैं।
भाई साहब कर कर यार। अबे यार गाइस कुछ तो मिला यार, कुछ बहुत ही बढ़िया चीज मिली है भाई साहब, कलुआ तो खुशी हो जाएगा।
अरे यार चलो फाइनली घर पे आ गए यार, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है यार चोप को दिखाने में।
अबे हाँ यार बहुत ज्यादा मजा आने वाला है भाई साहब, आ जाओ गाइस।
अरे यार चोप आ जा यार, देख बाहर क्या है।
अबे भाई साहब तुम दोनों इधर देखो बे, मैंने तुम्हारे लिए भाई साहब गाड़ी खड़ी करने का भी बंदोबस्त कर दिया। ओए वो तेरा घर कहाँ गया और ये क्या है?
अरे यार चोप ये तूने यार बैठे बैठे क्या किया है यार, ये क्या दीवार सी खड़ी कर दी यहाँ पे।
भाई साहब कल यार तूने कभी बताया नहीं यार, तेरा भाई साहब अंडरग्राउंड गैराज है इसके अंदर।
अंडरग्राउंड गैराज?
भाई साहब बिल्कुल यार, इसके नीचे भाई साहब पूरा एक गैराज है।
सच में?
भाई साहब हाँ बे, तू जाकर देख ले।
अबे ये तू तुझे कैसे पता लगा?
बे कलुए यार वो पाइप बदलने आए थे बे, तेरा जो पानी लीक हो रहा था वो ठीक हो गया, पर भाई साहब साथ ही साथ भाई साहब खुदाई के वक्त भाई साहब हमें तेरा गैराज मिला।
वो तेरी की भैया ऐसा कुछ भी है क्या यार? पापा क्या क्या करते रहते थे बे जिंदगी में, कितना कुछ अंडरग्राउंड बना रखा था। गाइस चलो यार देखते हैं क्या है इसके अंदर। ओके भाई साहब अबे ये क्या है?
अरे यार यहाँ पर तो पाइप ही पाइप लगे हुए हैं।
भाई साहब अंडरग्राउंड है यार।
अबे वो सब तो ठीक है, पर ये सब कब किया, किसने किया? ओ भाई साहब गाइस देखो ये सारी की सारी स्पोर्ट्स कार्स हैं और ये सारी क्लासिक कार्स है बे।
अरे ये तो आपके पापा के काम होंगे।
ओ बे यार गाइस ये मेरे पापा का प्राइवेट गैराज था यार, मेरे को कुछ कुछ याद आ रहा है यार। पापा बोला करते थे कि भाई साहब मैंने अपने लिए एक बहुत ही बढ़िया गैराज बनवा कर रखा है, जहां पर उन्होंने अपनी फेवरेट स्पोर्ट्स कार्स की कलेक्शन रखी थी बे, और ये वही है।
भाई साहब कल ये देखा बे क्या ही किस्मत थी बे आज तो।
अबे फिर तो जो नई गाड़ी लेकर आए वो भी यहाँ पर खड़ी होगी गाइस, रुको वो भी यहाँ पर लेकर आता हूँ मैं।
बे भाई साहब कल ये तो अलग ही लेवल गाड़ी है बे।
अबे मैं इसी की तो बात कर रहा था यार। गाइस देखो यार भाई साहब कितनी ज्यादा मस्त है इसका गाइस ये रोलर सब मुझे बहुत मस्त लगता है। एंड गाइस ये देखो यार यहाँ से इसके ब्लेड्स निकलते हैं, भाई साहब कितनी ज्यादा खतरनाक है। तो यार गाइस चलो एक और चीज भाई साहब हमें मिल गई है यार हमारे भाई साहब घर के नीचे ही, मतलब चौप के घर के नीचे। अबे अबे चौप अब तेरे घर का क्या होगा?
भाई साहब हाँ बे मेरा घर तो नीचे दब गया।
अबे यार गाइस इसका नया घर बनवाना पड़ेगा। तो यार गाइस जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आप सब लोग चाहते हो कि यहाँ पर हम चोप का एक नया घर बनाए। एंड भाई साहब अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो एंड ये वाला गैराज अच्छा लगा हो यार कितना ज्यादा मस्त है और ये गाड़ी अच्छी लगी हो, तो गाइस जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं गाइस आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गाइस जय हिंद एंड वंदे मातरम।
बे भाई साहब टाटा बे।